Dandruff जिसे रूसी भी कहा जाता है एक ऐसी condition है जिसमें सर की जिल्द में white flex बनना सुरू हो जाता है Dandruff कोई harmful condition नहीं है मगर फिर भी ये हमारे लिए embarrassing और uncomfortable हो सकती है वैसे तो dandruff की काफी causes हो सकती है जैसे oily skin, hormonal changes, eczema या फिर कोई bacterial changes मगर ज्यादा तर dandruff एक तरह के fungus melassezia yeast की वज़ा से होती है ये हमारे सर की जिल्द से खुराक लेकर अपनी growth करता है ये fungus हमारे सर के hair follicles में मौझूद sebaceous glands के आसपास रहता है और gland से निकलने वाले oil को ये खाने के लिए इस्तमाल करता है melassezia sebaceous oil पर कुछ enzyme secrete करता है जिससे oil saturated और unsaturated fats में convert हो जाता है और फिर melassezia saturated fat को absorb करके अपनी खुराक बना लेता है जबकि unsaturated fat absorb ना होनी की वज़ा से हमारे सर की जिल्द में inflammation cause करते हैं जिसके response में हमारे immune cells inflammatory reason के cells को kill करना शुरू कर देते हैं इसके बाद dead cells को replace करने के लिए जिल्द में तेजी से नए cells बनना शुरू हो जाते हैं और इस तरह नए cells बनने और पुराने cells के dead होने का process ज़रूरत से ज़्यादा तेज हो जाता है और dead cells, oil के साथ मिलकर scalp पर white flex के form में इखटा हो जाते हैं और ये flex dandruff कहलाते हैं इन flex की वज़ा से हमारे सर्थ के जिल्द इची हो जाती है मलसाइजिया yeast की वज़ा से जो dandruff cause होती है उसे seboriak dermatitis कहते हैं treatment क्योंकि ये ज़्यादा तर fungus के वज़ा से होती है इसलिए इसको treat करने के लिए anti-dandruff sample ज्यादा तर anti-fungal chemicals के साथ बनाया जाता है जैसे कि keto-conazole जो की एक anti-fungal chemical है इसके अलावा dandruff को treat करने के लिए selenium sulfide का भी use किया जाता है जो हमारे सर्थ की जिल्द में natural oil के production को कम कर देता है इसके अलावा coal tar, salicyclic acid, dandruff को treat करने के लिए use किया जाता है